सनी लियोनी बॉलीवुड से आई हैं तो किसके साथ आई हैं?
तो ये भी बात बोल रही है, मैं देसवा एक न्यूज़ पे बोल रही है कि अगर मुझे कुछ होता है मैं सुसाइड कर लूँगा और कुछ होता है तो पवन सिंह जिम्मेवार है।
भोजपुरी के सनी लियोना के पास। जो भी लोग इर्द गिर्द रह रहे हैं वो खुद नहीं चाह रहे हैं कि पवन सिंह का इतिहास कि हमारे खानदान में पवन सिंह जैसा आदमी पैदा नहीं, कुंडली में दारू आ गया।
कोई नहीं चाहेगा कुंडली में क्या हो गया, सब गड़बड़ चल रहा है भैया।
पहला केक इन्होंने सनी लियोन को कभी भी बर्थडे का पहला केक माँ को खिलाना चाहिए।
बिल्कुल। हमारी भोजपुरी में फिर एक नया लकीर खींचा गया, पोर्न स्टार सनी लियोनी को बुलाया गया भैया पवन सिंह, उनको भी नचाया। आप एक बार बोले थे जिसने कल्पना भी नहीं किया होगा उसको हम नचाएँगे, वो आके देखिए आज जन्मदिन पे अपने गाने के में नचा रहे हैं।
जन्मदिन के अवसर पे बहुत सारी शुभकामनाएँ देते हैं, बधाइयाँ देते हैं।
हम्म, हम्म,
माधव से कामना करते हैं कि उन्हें स्वस्थ रखें, सुखी रखें और सद्बुद्धि दें कि अपने निजी जीवन को भी वो संभाल सकें।
हम्म, जी जी, बुद्धि को क्या हो गया भैया, ठीक तो है। अठारह अठारह बीस बीस घंटा काम कर रहे हैं, एक से बड़ा पिक्चर, गाने, धमाका पे धमाका, देखिए एक से एक आ रहा है बड़ा बड़ा।
बुद्धि निजी जीवन को संभाल सके वैसा सद्बुद्धि भगवान उसे दे।
जी।
और उस व्यक्ति को कम से कम ये समझ में आए कि आप एक सुपरस्टार हैं।
हम्म, पावर स्टार भैया।
तो लोग कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन हम पावर स्टार जनता को मानते हैं।
हम्म, हम्म,
पावर स्टार या कोई भी स्टार हम जनता को देते हैं।
जी।
जनता के आशीर्वाद से ही आपका नाम में उपनाम जुड़ता है। तो <clears throat> उस व्यक्ति को ये समझ में आए कि आप दुनिया में सब कुछ हासिल कर सकते हैं, लेकिन निजी जीवन को भी अनुशासित रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो बड़े भाई को अगर ये जिस दिन समझ में आ जाए तो हम समझेंगे कि उस दिन सद्बुद्धि आ गया।
कैसे कह रहे हैं भैया, सारे लोग खूब खुश है। हमारी नई भोजपुरी में एक सनी लियोनी आई है। अ, एक तरफ देखा जाए तो मधु त्रिशाकर को भी माना जा रहा था, कुछ दिन वीडियो वायरल लोग सबको बाइकाट कर दिया, और एक नई लकीर लेके आ गए सनी लियोनी को। इस दोनों मैटर को ये कैसे देखते हैं, गाने को लेकर के भैया?
जैसे <clears throat> सनी लियोनी बॉलीवुड से आई हैं तो किसके साथ आई हैं? भोजपुरी के सनी लियोना के पास। <laughs> ये भी सनी लियोना बन गया आजकल। और गाने में भाई आपका स्पेशल ये सॉन्ग था, आपका बर्थडे स्पेशल सॉन्ग है, तो वैसे भी ये सॉन्ग आप रिलीज करते किसी भी लड़की के साथ तो ये सॉन्ग बजता, लोग ज़रूर पसंद करते इसको, क्योंकि आपका स्पेशल सॉन्ग होता है।
जी। हम्म, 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 हम्म।
तो इसमें हमें नहीं लगता कि अ, किसी विशेष एंट्री, खास करके सनी लियोन को इस गाने में एंट्री नहीं देना चाहिए था। बाकी अ, बहुत सारी चीज़ें हैं, होली है, ये है, वो है, वो बहुत सारी चीज़ें थी, लेकिन ये आपका स्पेशल ओकेजन पे सॉन्ग था, तो इसमें आप किसी अच्छे आर्टिस्ट को,
लेकिन भैया भोजपुरी में हमारे चर्चा चल रहा है, ये सब ये विषय ब- बना हुआ है पूरे भोजपुरिया समाज में कि अ, सनी लियोनी को क्यों लेके आए, मधु तो त्रिशा को को क्यों नहीं ले- अगर मधु को जब वीडियो वायरल हो तो बाइकाट लोग करना अ, चालू करे, कोई काम नहीं करना चाह रहा था। और जो पॉर्न स्टार मानी जाते हैं ना सु- सनी लियोनी भैया, हॉलीवुड बॉलीवुड की, उसके साथ खूब लोग खुश है। तो बताइए ये कहाँ तक सही है गलत है, कि मतलब क्या कहेंगे इस पे?
देखिए जहाँ तक हम वही बातें तो कर रहे हैं कि ये स्पेशल सॉन्ग में उनको कम से कम एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए था कि अगर बॉलीवुड से भी आप ला रहे हैं तो कृति सेनन को लेकर के चले आते, आलिया भट्ट थी, सोनम कपूर थी, और भी बहुत सारी अ, अभिनेत्रियां थी जिनको ये ला सकते थे। बट सनी लियोन को अब <clears throat> लाए तो इससे इनकी मानसिकता स्पष्ट होती है। और सबसे उससे भी ज़्यादा दुर्भाग्यशाली हमको ये लगा कि जो केक, जो पहला इन्होंने बर्थडे का जो केक खिलाया, जो वायरल जो हुआ, वो पहला केक इन्होंने सनी लियोन को खिलाया।
जी जी। हम्म, बिल्कुल भी है।
हमें बड़ा वहाँ पे आश्चर्य हुआ कि ये अम, क्यों ये नहीं सोचे।
हम्म,
इनको सोचना चाहिए था कि जिस माँ के वजह से इस धरती पे हम आए हैं, अगर माँ वहाँ पे उपस्थित नहीं है तो आपकी धर्मपत्नी है, उनको खिलाना चाहिए।
जी बिल्कुल। हम्म, हम्म,
अगर धर्मपत्नी भी नहीं है <clears throat> तो फिर आपके जीवन को जो संभाल रहे हैं दीपक सिंह, वहाँ पे मौजूद थे, दीपक सिंह को खिलाना चाहिए था, भाई दोस्त सब है, बि- बिल्कुल।
हम्म, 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 बिल्कुल भी है। भाई दोस्त सब है, मैनेजर। हम्म,
तो <clears throat> ये चीज़ें पवन जी को करना चाहिए था, लेकिन नहीं किए। अ, ये ये भी एक मानसिकता की ही चीज़ है कि सनी लियोन को पहला केक खिलाए। यार सनी लियोन अपने बर्थडे का पहला केक अपने पति को खिलाती है, चाहे वो पॉर्न स्टार ही क्यों ना हो।
हम्म।
कम से कम सनी लियोन से भी आप सीख जाते तो थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर होता। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, भगवान करे आप सुखी रहिए और निजी जीवन आपका बढ़िया हो। आप कितना भी बड़ा सुपरस्टार बन जाइए, घर में सुपरस्टार बनने का प्रयास मत कीजिए। घर का आप नादान बच्चा रहिए, भोला भाला बच्चा रहिए। ऐसे आप हैं भोले भाले। पवन सिंह नो डाउट दिल के बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं जहाँ तक जानता हूँ पवन सिंह को, अम, जब भी बातें हुई, इधर से भी फ़ोन, आज भी आज भी हम कॉल किए थे, अ, बधाइयाँ हमने दिया, तो अ, दिल के बहुत अच्छे इंसान हैं, गाते बहुत अच्छे हैं, one of the finest vocal artist of Bhojpuri film industry in light music.
तो <clears throat> ये, ये यहाँ तक तो सही है, बट आपकी जो पर्सनल लाइफ है उसमें इतने धब्बे हैं, ये पवन सिंह को शोभा नहीं देता। पवन सिंह एक जो नाम है, जो आज एक नाम, पहले हम भी पहले चाहते थे कि पवन सिंह के जैसा गाएं, पहले हर लोग चाहते थे भोजपुरी वाले लोग कि हमारा भी बेटा पवन सिंह जैसा जन्म ले, हमारे भी वंश में कोई पवन सिंह जैसा बने, है ना।
बहुत नाम था बचपन से लेके अभी तक, जब से शादी हुआ है भैया इनके पता नहीं कुंडली में क्या हो गया, सब गड़बड़ चल रहा है भैया।
नहीं, कुंडली में दारू आ गया, यहाँ दारू में सब गड़बड़ा गया, दारू थोड़ा सा ज़्यादा ही बढ़ गया कुंडली में, उसका भी एक लिमिटेशन, खाता पीता सबको ही है, सब खाता पीता है, लेकिन वहाँ पे जैसे आज के डेट में मैं आपको बता रहा हूँ, कोई नहीं चाहेगा कि हमारे खानदान में पवन सिंह जैसा आदमी पैदा ले।
हम्म। हम्म। क्यों भैया, इतने अच्छे तो गाते हैं, पावर स्टार, जहां जहां देखिए बम्बई बिहार से लोग गए जन्मदिन मनाने, पूरा बिहार में केक कट रहा है, बद, बधाई मिल रहा है गाने के माध्यम से भैया कह रहे हैं।
आप ये आ, आप ये बताइए, क्या उनके ससुराल में केक कट रहा है?
नहीं भैया, ज्योति सिंह तो रो रही है भैया, वो तो वो तो ये भी बात बोल रही है, मैं देसवा एक न्यूज पे बोल रही है कि अगर मुझे कुछ होता है मैं सुसाइड कर लूंगा, और कुछ होता है तो पवन सिंह जिम्मेवार होंगे।
तो फिर
उनके पिताजी देखिए बोल रही है कि अंतिम चल रहा है भैया, ये सब देख के हमको तो बहुत दर्द हो रहा है भैया।
ज्योति सिंह एक शेरनी है और एक राजपूत समाज की सम्मानित बेटी हैं, वो सुसाइड नहीं कर सकती।
हम्म।
राजपूत समाज की बेटियां सुसाइड नहीं करती,
टूट जाएगी तो क्या होगा भैया?
है ना। वो टूटने वाली में से नहीं है, वो लड़ाकू हैं, लड़ाका है।
हम्म।
राजपूत समाज में एक से एक बेटियां वीरांगनाएं जन्म ली है, वो कैसे टूट जाएंगी?
उनके पिताजी के देखिए क्या हाल हो गया भैया, सोच सोच के।
है, आता है, समय आता है, लेकिन हम तो भगवान श्री रामचंद्र जी से प्रार्थना करते हैं कि अपने वंशज को सद्बुद्धि दें, पवन सिंह को वो ज्ञान दें, वो अंधकार में है अभी, वहां से बाहर निकालें, ज्ञान रूपी प्रकाश में लाएं, ताकि वो समझ सके कि ससुर सिर्फ आपको एक बेटी दान नहीं करता, बल्कि अपनी सारी जिंदगी दान कर देता है आपके हाथ।
बिल्कुल भैया,
तो आप उनकी फीलिंग्स को समझें। और खामियां हर किसी के अंदर होती है, हमारे अंदर खामियां नहीं है, एक हजार से ऊपर खामियां संतोष रेणु के अंदर है, एक हजार खामियां आपके अंदर भी हो सकती है, लेकिन अब सिर्फ आपकी खामियों को मैं देखूं तब तो फिर आप मुझे बुरे नजर आएंगे।
बिल्कुल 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 भैया।
आपके अंदर क्या खूबियां हैं वो मैं तलाशने की कोशिश करूं। ठीक है, ज्योति सिंह में एक हजार खामियां हैं, पचास हजार खामियां हैं, कुछ तो खूबियां होंगी तभी तो आप पसंद करके शादी किए।
बिल्कुल।
जिस दिन शादी किए थे उस दिन तो अच्छी लगी थी तब ना किए थे,
हुँ, हुँ। उसके बाद तो रहे भी हैं भैया साथ में।
है ना? और ज्योति जी से भी मैं कहना चाहता हूँ कि जिस दिन शादी हुई थी उस दिन पवन सिंह अच्छे लगे थे तब ना शादी किए थे।
हुँ। बिल बिल्कुल।
पवन सिंह का जो कैरेक्टर था वो तो खुला किताब था।
खुला किताब है।
तो यहाँ पे जो आज आरोप प्रत्यारोप का जो दौर चल रहा है, इसको दोनों लोग मिल करके बैठें और बैठ करके इस पे बात करें।
हुँ।
कोई नहीं तीसरा होगा वहां पे, कोई नहीं।
हुँ।
एक पति पत्नी के झगड़े में तीसरे का एंट्री होगा, वो रिश्ता खत्म होगा, वो रिश्ता खराब होगा।
बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अगल-बगल रहने वाले हैं साथ में, वही नहीं चाहते हैं ज्योति सिंह का, पवन सिंह का घर बसे भैया, क्या कहना है इसे?
जैसे ये सच्चाई है, ये सच्चाई है।
हुँ।
अगर मान लीजिए कि पवन सिंह के इर्द गिर्द जितने भी लोग रह रहे हैं वो अगर सही में अगर चाह जाते कि पवन सिंह जी का घर बसे और पवन सिंह जब भोजपुरी का जब आधुनिक इतिहास लिखा जाए उसमें पवन सिंह का नाम स्वर्णाक्षरों में लिखा जाए, अगर वो चाह जाते हैं तो अब तक ये मामला सलट जाता और ज्योति सिंह आज पवन सिंह के घर में रहती।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। बिल्कुल भैया।
लेकिन वो जो भी लोग इर्द गिर्द रह रहे हैं वो खुद नहीं चाह रहे हैं कि पवन सिंह का इतिहास बढ़िया लिखा जाए। मैं आपको बता रहा हूँ, जब भोजपुरी की आधुनिक इतिहास लिखी जाएगी, 1960 के दशक में भोजपुरी स्टार्ट हुई, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के पहल से नासिर हुसैन साहब को बतौर अभिनेता शाहाबादी साहब निर्माता के तौर पे प्रोड्यूस किए।
जी। हुँ। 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 हुँ, हुँ।
वहाँ से हमारी भोजपुरी स्टार्ट होती है।
जी।
बहुत सारे लोग वहाँ से बनते बनते कुणाल सिंह जैसे सरीखे शीर्ष वाले कलाकार, मोहम्मद रफ़ी साहब गाना गाए, लता मंगेशकर जी गाना गाई भोजपुरी में, भिखारी ठाकुर, शेक्सपियर, गायत्री ठाकुर जी, हनुमान पाठक, महेंद्र मिश्र जी, तमाम लोग, भरत शर्मा जी, विष्णु ओझा जी, मुन्ना सिंह जी, गोपाल राय जी, ये लोग से फिर बढ़ते हुए तो गुड्डू रंगीला, मनोज तिवारी, ये तमाम, फिर दिनेश लाल यादव, पवन सिंह, खेसारी लाल, यहाँ तक यहाँ तक भोजपुरी आई।
हुँ। जी, जी। जी। जी, भिखारी ठाकुर। जी, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। मनोज तिवारी, हुँ, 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 जी।
कहने का मतलब हमारा, सबका जब इतिहास जब पढ़ते हैं तो हमको एनर्जी मिलता है, मिलता है ना, लगता है कि हाँ भरत शर्मा जैसे कोई और पैदा ले लेता, लगता है ऐसे, लगता है कि भिखारी ठाकुर जैसा कोई और पैदा ले लेता।
बिल्कुल। हुँ। जी, बिल्कुल।